Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। इन छह सरकारी डॉक्यूमेंट में अपना आधार कार्ड जल्दी से जल्दी लिंक कर लें, नहीं तो आपको काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा और आपको किसी भी योजना का लाभ नहीं मिलेगा, चाहे आप कोई भी सरकारी योजना का लाभ लेते हों। जी हाँ साथियों, छह ऐसे सरकारी डॉक्यूमेंट हैं जिसमें आपको अपना aadhar card link करना होगा, नहीं तो आपको किसी भी सरकारी योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो कौन-कौन से ऐसे छह सरकारी डॉक्यूमेंट हैं जिसमें आपको अपना आधार कार्ड बहुत ज़रूरी लिंक करना है, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और जल्दी से जल्दी अपना आधार कार्ड लिंक करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। आपका पहला सरकारी डॉक्यूमेंट है किसान सम्मान निधि। अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ लेते हैं तो आपको किसान सम्मान निधि में का केवाईसी करवाना होगा और अपने किसान सम्मान निधि के खाते में आधार कार्ड लगवाना होगा। बिना aadhar cardupdate किए हुए आपको किसान सम्मान निधि का कोई सी भी किस्त नहीं मिलेगी। देखिए, अगर आप एक किसान हैं और आप किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेते हैं तो आपको अपने किसान सम्मान निधि में अपने आधार कार्ड को अपडेट कराना होगा, अपने bank account में भी और अपनी किसान सम्मान निधि में भी, नहीं तो आपको किसी भी किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। नंबर दो, ration card. Ration card हम सब के लिए बहुत ही ज़रूरी दस्तावेज है। इससे हमें सरकार की तरफ से फ्री राशन मिलता है, इसलिए राशन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक कराना बहुत ज़रूरी है। अलग-अलग राज्यों में ऑनलाइन रा-, aadhar card ration card से लिंक होते हैं, वहीं कुछ राज्यों में offline Aadhaar card ration card से लिंक होते हैं। लगातार राशन लेने के लिए राशन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करना ज़रूरी है। देखिए, जो प्रधानमंत्री की सबसे बड़ी योजना है वह फ्री राशन योजना है और फ्री राशन योजना में भी आपको तभी राशन मिलेगा जब आपके राशन कार्ड में आपका आधार कार्ड लिंक होगा। तो आप अपने जो राशन कार्ड है उसमें आधार कार्ड को ज़रूर लिंक करवा लें, नहीं तो आपका राशन बंद हो जाएगा। नंबर तीन, pan card. सरकार ने पहले ही यह गाइडलाइन जारी कर दी थी कि जो लोग अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक नहीं करते हैं उनका जो पैन कार्ड है वह निष्क्रिय कर दिया जाएगा। अगर आप अपने पैन कार्ड का उपयोग सही तरीके से करना चाहते हैं तो आपको अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक करना ज़रूरी है। आप ऑनलाइन अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं, नहीं तो आपका जो पैन कार्ड है वह निष्क्रिय हो जाएगा। तो इसलिए आपको अपने पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करना ज़रूरी है।
वोटर आईडी कार्ड, अगर आपका वोटर आईडी कार्ड पुराना बना हुआ है, यानी उसमें ब्लैक और वाइट फ़ोटो लगा हुआ है, तो आपको अपने वोटर आईडी कार्ड में अपने आधार कार्ड को लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे आपका नया वोटर आईडी कार्ड बन जाएगा और पीवी वोटर कार्ड आपके पोस्ट ऑफिस से आ जाएगा और आप इसे फिर से अपने वोटर कार्ड को ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकेंगे। तो आपको अपने आधार कार्ड को अपने वोटर आईडी कार्ड से भी लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है। बैंक खाता, अगर आपके पास किसी भी बैंक में खाता है तो ऐसे में आपको अपने बैंक खाते में अपने आधार कार्ड को लिंक करवाना ज़रूरी है। बैंक खाते में आधार कार्ड को लिंक करने के कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे आधार कार्ड से आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं, इसके साथ ही कई सारी सुविधाओं को भी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इसीलिए अपने bank account में भी अपने आधार कार्ड के द्वारा आपको केवाईसी करवाना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप कैश जो पैसा है वह नहीं निकाल सकेंगे। gas connection, अगर आपके पास gas connection है तो ऐसी स्थिति में आपको अपने gas connection में अपना आधार कार्ड लिंक करवाना आवश्यक है। जैसा कि आप जानते हैं कि अलग अलग राज्यों में वर्तमान में फ्री गैस सिलेंडर की योजना भी चल रही है, जिसके अंतर्गत फ्री गैस सिलेंडर आप भरवा सकते हैं। फ्री गैस सिलेंडर भरवाने के लिए आपको अपनी गैस सिलेंडर यानी कि gas connection से अपने आधार कार्ड को लिंक करवाना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ ही अगर आप अपने gas connection में आधार कार्ड को लिंक नहीं करते हैं तो आपको सब्सिडी भी नहीं मिलेगी। तो इसीलिए आप अपने gas connection में भी अपने आधार कार्ड को ज़रूर लिंक करा लें, अगर आपको सब्सिडी लेनी है और आपको सस्ते प्राइस पर यानी कि सस्ते रेट पर गैस सिलेंडर लेना है। तो साथियों, यही थे वह छः डॉक्यूमेंट्स सरकारी वाले जिसमें आपको अपने आधार कार्ड को जल्दी से जल्दी लिंक करा लेना चाहिए, नहीं तो आप किसी भी सरकारी योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर comment जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।